अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुर्तज़ा खान और आप देख रहे हैं Murtaza Stories. दोस्तों पूरे दो महीने हो चुके हैं जम्मू कश्मीर से धारा 370 यानी आर्टिकल 370 को हटे हुए, और जब से ही जम्मू कश्मीर पूरा बंद है, कर्फ्यू लगा हुआ है, लैंडलाइन सेवा, फ़ोन सेवा और इंटरनेट सेवा पूरी तरीके से बंद है और 80 लाख लोगों को घर में बंद कर रखा है, उन्हें बाहर नहीं निकलने दे जा रहा है और उनको खाने के लिए भी नहीं मिल पा रहा है। दोस्तों वहीं जो बड़े बड़े नेता हैं जम्मू कश्मीर के, उन वो भी घर में उन्हें बंद कर रखा, उन्हें भी बाहर नहीं निकलने दिया जा रहा है। तो दोस्तों जो टर्की के राष्ट्रपति हैं जिनका नाम है तैयब एर्दोगान, उन्होंने एक बहुत ही बड़ा बयान दिया है धारा 370 कश्मीर के ऊपर, मुसलमानों के ऊपर, मोदी सरकार को बहुत बड़ा झटका दिया है। क्या बयान दिया और क्या झटका दिया है मैं आपको इस वीडियो में आगे बताने वाला हूं। उससे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक कर दिए, अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दिए ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊँगा दोस्तों तो आपको पता चल जाएगा। चलिए बात करते हैं कि तैयब एर्दोगान जो टर्की के राष्ट्रपति उन्होंने क्या बड़ा बयान दिया है कश्मीर के ऊपर। और दोस्तों आए दिन तैयब एर्दोगान मुसलमानों के लिए बोलते रहते हैं, तो वो बहुत ज़्यादा फेमस भी हो रहे हैं दुनिया में। तो अब उन्होंने भारत के मुसलमानों को लेकर और कश्मीर के मुसलमानों को लेकर और धारा 370 के ऊपर एक बड़ा बयान दिया। उन्होंने जो धारा 370 को जो हटाया है मोदी सरकार ने, उसका बहुत ही ज़्यादा विरोध किया है। वहीं भारत से अपील की है कि जो धारा 370 के बाद जो कर्फ्यू लगाए हुए हैं, इंटरनेट सेवा, फ़ोन सेवा और लैंडलाइन सेवा को जो बंद कर रखा है उसको उसको ढील देनी चाहिए और लोगों को बाहर निकलने देना चाहिए। वहीं जो धारा 370 को ख़त्म कराए उस पर भी कहा है तैयब एर्दोगान ने कि भारत सरकार को उसको वापस लेना चाहिए और दोबारा से धारा 370 को वहाँ पर लागू करना चाहिए। तो ये तैयब एर्दोगान का बहुत ही बड़ा बयान है और ये मुसलमानों के लिए कहा है और उन्होंने कहा है कि मुसलमानों को ऐसे जुल्म जो हो रहा है उनको हम बैठ कर नहीं देखते रहेंगे, हम कुछ ना कुछ सख्त कदम उठाएंगे। चलिए दोस्तों आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए आप क्या सोचते हैं टर्की के राष्ट्रपति तैयब एर्दोगान ने जो बड़ा बयान दिया इस पर आपकी क्या राय है। आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताइए। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दें ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊँगा तो आपको पता चल जाएगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही। अस्सलाम वालेकुम।